नमस्कार बच्चों, आज मैं आपको दशम श्रेणी से Chappal नामक कहानी पढ़ाने जा रही हूँ, जिसके रचयिता हैं कावुटूरी वेंकट नारायण राव। तो ये जो कहानी है इसका मुख्य पात्र जो है रंगैया, और वह Chappal सीने का काम करता है। पिछले पचास सालों से वह क्या कर रहा है, Chappal सील रहा है और उसका एकमात्र लड़का जो है उसका नाम है रमन। इसके पहले भी इसके पांच पुत्र पैदा हुए थे, मगर सब बीमारी के कारण एक के बाद एक क्या है उनका इंतकाल हो जाता है, पत्नी भी नहीं है। तो इसलिए वह चाहता है कि रमन को पढ़ा लिखा कर एक, अ, समाज में लायक इंसान बनाए। तो यहाँ पर देखो, अ, रमन को वो क्या करता है, मास्टर जी के पास भेजता है। वो मास्टर जी के पास रहकर ही पढ़ाई लिखाई कर रहा है और उसके बदले में वह मतलब, अ, मास्टर जी को जो भी हो, जो भी पैसे वह जमाता था वह क्या करता था, मास्टर जी को देकर आता था। तो अपने पुत्र के लिए क्या है, चूंकि वह क्या समझता था, मतलब गुरु मतलब सब कुछ है। वह गुरु के लिए यहाँ पे मतलब रमन के गुरु के लिए वह सर्वस्व क्या है बलिदान कर देना चाहता था। यहाँ तक वो कहता है कि मैं अपना चमड़ा उतार कर मास्टर जी के लिए Chappal बना कर दूंगा। मास्टर जी भी वो कहते हैं कि रमन जो है वो बहुत पढ़ लिख रहा है, काफ़ी काबिल इंसान बनेगा, रंगैया को क्या है मोटर में घुमाएगा। यह सुनकर उसे भी बहुत अच्छा लगता है कि चलो भाई मेरा बेटा पढ़ लिख रहा है। तो उसे भी पढ़ने की काफ़ी इच्छा थी, उसकी रुचि थी, किसी बात से पता चलता है क्योंकि वह जब, अ, विद्यालय पाठशाला जाता है तो वहाँ पर वह यह भी पूछता है क्या वह पढ़ सकता है या नहीं। और तब गुरुजी कहते हैं कि क्यों नहीं, रात को जो है जो लोग वयस्क, अ, लोग हैं उन लोग पढ़ते हैं, तो वहाँ पर आराम से वह भी पढ़ाई कर सकता है। अब देखो मास्टर जी जो हैं, अ, मतलब रमन के जो मास्टर जी थे वे अपना Chappal सीने के लिए देते हैं। तो Chappal की हालत बहुत बुरी थी, एकदम ऐसा लगता था मानो ये दादा परदादा, अ, के ज़माने की Chappal है। रंगैया ये भी कहते हैं कि मास्टर जी से कहो कि मैं नया सिलवा मतलब नया Chappal लेने के लिए मास्टर जी से कहो, पर मास्टर जी ने कहा था उसी Chappal को क्या है सील कर देने से चलेगा। अब रमन जो रंगैया जो है मास्टर जी के Chappal बनाने में मरम्मत में लग जाता है। वह एकदम से नया बना देता है, लगता ही नहीं था कि वह पुरानी है। एकदम नया बनाकर वह क्या करता है, अपने उन उसकी जो टूटी फूटी झोपड़ी थी वहाँ पर उसकी अटारी पर वह रख देता है और खाने के लिए चला जाता है। अब जब वह भोजन करके थोड़ा विश्राम कर रहा था तभी खबर आती है कि उसके इलाके में क्या है आग लग गई है, उसका जो झोपड़ी है उसमें आग लग गई है। वह भागा भागा जाता है, मगर इतना तेज यहाँ मतलब आग लग गया था कि वो उसके अंदर घुस नहीं पाता। वो यहाँ तक वहाँ के लोग से कहता है कि यदि कोई घर घुस के चप्पल को ला दे तो उसको वह इनाम देगा, कुछ पैसे देगा। मगर भला कौन अपनी जान जोखिम में डाले, कोई नहीं जाता। और तब रंगैया खुद क्या करता है, जलते हुए घर में घुस जाता है और वहीं पर मतलब उसका अंत हो जाता है। इतने में दमकल वाले आते हैं, आग बुझाई जाती है और जब देखते हैं तो वहाँ पर रंगैया को मरा हुआ पाते हैं। वह चप्पल के ऊपर क्या है, गिरकर एकदम अपना प्राण दे देता, चप्पल को बचा लेता है। तो उसके मरने को, उसके जान को जाते हुए, प्राण निकलते हुए अगर किसी ने देखा था तो वह है उसके चप्पल ने, मतलब वह मास्टर जी के चप्पल को वह बचा लेता है। तो आशा करते हैं ये मैंने जिस शॉर्ट में सार को समझाया है। अब जो है आप लोग पृष्ठ संख्या 114 खोलोगे, जहाँ पर मैं आपको लेखक का जो परिचय है वह समझा दूंगी। देखो लेखक का जो परिचय है यहाँ से देखो, दक्षिण भारतीय भाषाओं के रचना संसार में कावटूरी वेंकट नारायण राव एक प्रसिद्ध हस्ताक्षर हैं। क्षेत्रीय परिधि से बाहर आकर भारतीय कथा क्षितिज पर देदीप्यमान नक्षत्र की तरह प्रज्वलित हैं। आज का दौर बाजारवाद, भोगवाद एवं उपनिवेशवाद का युग है। इस युग के रिश्ते, मानवीयता, उदारता एवं उसकी संवेदनशीलता कहीं न कहीं दम तोड़ रही है। ऐसे संक्रमणकालीन एवं संकटकालीन युग में नारायण राव की कहानियां रिश्तों को जोड़ती हुई दिखाई पड़ती है। नग्न यथार्थवाद जहां फन फैलाए डस लेने के लिए खड़ा है, वहीं राव का रचना संसार आदर्शवाद की चरम पराकाष्ठा का वाहक है। टूटते एवं विघटित होते हुए रिश्तों के बीच चप्पल कहानी दिशा दर्शक की भांति दिखती है, जहां गुरु और शिष्यों के रिश्तों की प्रासंगिकता उजागर होती है। तो इस कहानी में गुरु शिष्य की जो प्रासंगिकता है उसी को उजागर किया गया है। आज का रिश्ता जहां प्रश्न के घेरे में है, वही यह कहानी रिश्तों की कड़ी को मजबूत बनाती दिखाई दिखती है। अपनी रचना शैली की स्वाभाविकता, प्रासंगिकता एवं नैतिकता के कारण ही इनकी रचना संसार सर्व प्रशंसित हो चुका है। इन्हें अनेक सम्मानों से पुरस्कृत किया गया है। तो यह है उनके जीवन परिचय। और अब हम कहानी पढ़ेंगे चप्पल।
दो पुराने Chappal सामने गिरे, धड़ाम धड़ाम। तो क्या है, यहाँ पे रंगैया जी बैठे हुए थे, अपना काम कर रहे थे, तभी दो Chappal सामने आकर गिरता है। रंगैया Chappal सी रहा था, सिर उठाकर देखा, पैर के अंगूठे के नीचे एक Chappal दबाकर सी रहा था वह। सुई लगी हुई थी और धागे का लच्छा खुला हुआ था। तो रंगैया क्या कर रहा था? Chappal सी रहा था। एकाएक उसका काम रुक गया। आठ साल का उसका बच्चा, तो सा, उसका बेटा कितने साल का था? आठ साल का था। रमन सामने दिखाई दिया। वह इसी साल स्कूल में दाखिल हुआ था। तो रमन जो है इस साल उसको स्कूल में भर्ती कराया गया था। वह आठ साल का है। तब पिताजी क्या है उससे पूछता, क्यों रे रमन, ये Chappal कहाँ ले आया, कहाँ से लाया ये Chappal? बच्चे की ओर घूरते हुए रंगिया ने पूछा। तो बच्चों की तरफ घूरते हैं, घूर कर क्या पूछते हैं, भैया Chappal कहाँ से लाया? रमन के कंधे पर किताबों का बस्ता लटका था। स्कूल का बैग है, उसमें तेलुगु की पहली पुस्तक, किताब का नाम क्या देखो, तेलुगु की पहली पुस्तक, पाटी, पहाड़े, किताब आदि थी। तो उसके पास स्कूल पाठशाला जाने की जो सामग्रियां हैं सब कुछ थी। पहले लोग क्या है ना, नीचे बैठा करते थे पलथी मारकर, इसीलिए अपने साथ क्या है पाटी लेकर जाना पड़ता था। इसीलिए रमन जो है उसके पास, रमन के पास क्या है, पाटी है। ये सब चीज़ें उसे मुफ्त में दी गई थी। तो पाठशाला से ही उसे क्या है, मुफ्त में दी गई थी। क्या क्या मुफ्त में दी गई थी? पुस्तक, पाटी, किताबें, पहाड़े की जो किताब है, पहाड़े की किताब मतलब टेबल का जो किताब है वह भी उसे मिला था। रमन ने बस्ता हाथ में ले लिया। हमारे मास्टर साहब के हैं। तो Chappal किन के हैं? मास्टर साहब के हैं। मास्टर साहब के ठीक कराकर जल्दी लाने को कहा है। तो मास्टर साहब ने क्या कहा है? Chappal को जल्दी जल्दी ठीक कराकर जल्दी लेकर आने के लिए क्या है मास्टर जी ने कहा है। अपने अंगूठे से जमीन पर गोल गोल आकार बनाते हुए रमन ने कहा। तो वह अपने अंगूठे से क्या है, जमीन में गोल गोल आकार बना रहा था। आशा करती हूँ यहाँ तक समझ में आया होगा। बाकी मैं आपको पार्ट टू में समझाऊंगी। धन्यवाद।